हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे English NCERT class eighth का chapter 2 children at work. तो इसमें बिफोर यू रीड में हमें बताया गया है कि बहुत सारे रीजंस होते हैं जिसकी वजह से बच्चे काम करते हैं। कुछ अपनी फैमिली को हेल्प करने के लिए काम करते हैं, कुछ जो है अपने घर से भाग जाते हैं क्योंकि वो अपने घर में खुश नहीं होते हैं, इसलिए वो काम करते हैं। वरना जो आपकी एज के ट्वेल्व थर्टीन ईयर्स के जो बच्चे हैं वो स्कूल जाते हैं और गेम्स खेलते हैं। तो ये स्टार्टिंग में समरी दी हुई है, हम चैप्टर से ही स्टार्ट करते हैं। When the Kanyakumari Express pulled in at Chennai Central, it took Velu some time to get off. तो जब च-, जो है कन्याकुमारी एक्सप्रेस पहुँची थी, पुल्ड इन का मतलब होता है किसी भी जगह पर पहुँचना। तो जब कन्याकुमारी एक्सप्रेस जो थी वो चेन्नई सेंट्रल पे पहुँची थी तो जो वेलू था उसको टाइम लगा था थोड़ा कि वो उठ पाए। When he finally stood on the platform his legs felt wobbly. और जैसे मतलब वो फाइनली उठ पाया, खड़ा हो पाया प्लेटफॉर्म पे, तो उसके जो पैर थे वो वॉबली थे, मतलब हिल से रहे थे, अनस्टेडी थे, सही से वो खड़ा नहीं हो पा रहा था। व्हेन फिर उसके बाद as if he was still on a moving train, और मतलब इस तरीके के वॉबली से थे और हिल रहे थे पैर, ऐसा लग रहा था उसे जैसे कि वो अभी भी ट्रेन में ही है। ओ out of the way a porter went by with a loaded trolley. Velu jumped aside. और फिर एकदम से वो जैसे खड़ा होता है तो पोर्टर आ जाता है। पोर्टर मतलब कूली, जो दूसरों के सामान उठाते हैं ना, वो, वो आ जाता है अपनी ट्रॉली के साथ जिसमें सामान रखा हुआ होता है, और वो एकदम से चिल्लाता है कि मतलब यहाँ से हट जाओ इस जगह से। तो जो वेलू होता है वो दूसरी तरफ को हट जाता है। He sat on a bench on the platform, putting his small bundle down. और फिर वो क्या करता है, बैठ जाता है वहाँ पर प्लेटफॉर्म पे जो सीट होती है, और उसके पास जो बंडल होता है उसको भी अपने साथ रख देता है। In all his 11 years he had never seen so many people except once a year at the fair in his village. तो वो बच्चा था, अरे, अ, वो बच्चा जो था वो 11 इयर्स का था और उसने कभी भी इतने सारे लोग नहीं देखे थे अपनी 12 साल की ज़िंदगी में, एक्सेप्ट मतलब एक के बजाय एक साल जब उनके गाँव में एक मेला लगा था। फेयर का मतलब होता है मेला, एक्सेप्ट का मतलब होता है के बजाय। People walked by bumping into him with their suitcases. और जब वो स्टेशन पे था, बैठा हुआ था, तो लोग इधर उधर से निकले जा रहे थे। बम्प करना मतलब होता है टकराना, एक दो लोगों का एक दूसरे से टकरा जाना। तो जो सूटकेस थे उन लोगों के, वो वेनू से बार बार टकरा टकरा के निकल रहे थे। अब voice announced something on a loud speaker, और लाउड स्पीकर पे जो है आवाज़ काफ़ी ज़्यादा आ रही थी। Near him a group of people sat.
A group of people sat on their luggage, looking at a TV hanging from the roof. और वेलू के थोड़ी दूर ही पास में कुछ लोग बैठे हुए थे अपने लगेज मतलब अपने सामान के ऊपर और टीवी की तरफ देख रहे थे जो वॉल पर, दीवार पर लटका हुआ था। द नॉइज़ वॉज टेरेबल और जो आसपास जितनी भी आवाज़ें थी वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब लग रही थी उसे, वेलू को। Velu put his head down on his knees feeling miserable and exhausted. और जो वेलू था उसने जो अपना हेड है, अपना सर अपनी घुटनों पे रख लिया। नीज का मतलब होता है घुटने, और उसको बहुत ही ज़्यादा बुरा लग रहा था। मिजरेबल, फीलिंग मिजरेबल का मतलब बुरा लगना, और एग्जॉस्टेड, एग्जॉस्टेड का मतलब होता है थका हुआ। तो वेलू बहुत ज़्यादा वहाँ पे चेन्नई सेंट्रल पे जब वो पहुँचा था तब वो बहुत ज़्यादा थका हुआ था। He had run away from his village 2 days ago. वो अपने गाँव से 2 दिन पहले भागा था। For 2 days he had eaten nothing but some peanuts and a piece of jaggery. और 2 दिन से उसने कुछ भी नहीं खाया था, बजाय उसे सिर्फ थोड़े से पीनट्स मतलब मूंगफली के दाने खाए थे और जैगरी गुड़ खाया था। In his bundle he carried a shirt, a towel and a comb. और उसके पास जो बंडल था उसमें उसके पास एक शर्ट थी, एक तौलिया थी और एक कंघी थी। He had walked for most of the first day to Kannur and then got on train to Chennai. और पहले दिन जब वो अपने घर से भागा था तो मोस्ट ऑफ द टाइम वो क्या था, कन्नूर जो जगह थी वहाँ पर घूम रहा था, और फिर उसके बाद वो ट्रेन, ट्रेन में चढ़ के आया था जो चेन्नई को आ रही थी। Velu had no money for a ticket but luckily the ticket collector didn't came to the unreserved compartment. Velu के पास कोई पैसे नहीं थे टिकट को खरीदने के लिए, बट लकीली जो टिकट कलेक्टर होता है वो नहीं आया था अनरिजर्व्ड कंपार्टमेंट में, मतलब वो कंपार्टमेंट जिसमें रिजर्वेशन नहीं होता है, नॉर्मल टिकट लिया जाता है, पैसेंजर वाला जो कंपार्टमेंट होता है उसमें टीटी नहीं आया था। He had tried to sleep on the floor near the door. A group of men next to him had played card and shouted all night. वो मतलब जब ट्रेन में था वेलू तो वो सोने की कोशिश कर रहा था फ्लोर पे दरवाजे के पास, मगर वो सो नहीं पाया था क्योंकि उसके पास कुछ लोग थे जिन्होंने पूरी रात कार्ड्स खेले थे, पत्ते खेले थे और वो काफ़ी ज़्यादा चिल्ला रहे थे। ए what new to town हाँ called out a rough voice. फिर एकदम से जब वो ये सब सोच रहा होता है तो एक अजीब सी आवाज़ आती है, तो वो कहता है, वो आवाज़ वो बोल रही होती है, रफ सी होती है, थोड़ी हार्श अच्छी सी आवाज़ नहीं होती है। वो पूछ रही होती है वो आवाज़ कि इस टाउन में क्या नया चल रहा है। फिर वेलू क्या करता है, अपनी आइज़ को ओपन करता है कि वो देखता है there were a lot of people standing around but nobody was looking at him. उसके आसपास बहुत सारे लोग खड़े हुए थे मगर कोई भी उसकी तरफ तो नहीं देख रहा था। फिर दोबारा से आती है here a he turn around. फिर पीछे से आवाज़ आती है, फिर वो पीछे टर्न होके देखता है। Behind him was a girl around his age wearing a long baniyan that came down to her knees. फिर जैसे ही वो पीछे मुड़ के देखता है, वो देखता है कि एक लड़की खड़ी होती है जो लगभग उसी की एज की होती है, जिसने बनियान पहना होता है एक लंबा सा जो उसके घुटनों तक आ रहा होता है। नीज का मतलब घुटने होता है।
Her hair was stiff and brownish and she had a huge sack on one shoulder. उसके जो हेयर्स होते हैं लड़की के, वो काफ़ी स्टिफ अजीब से कैड़े कैड़े से दिख रहे होते हैं, ब्राउन कलर के होते हैं और उसने अपने कंधे पर एक बड़ा सैक डाला होता है। सैक मतलब एक थैला टाइप का उसने अपने डाला होता है अपने एक कंधे पर। She was picking up dirty plastic cups from the floor और वो उठा रही होती है गंदे प्लास्टिक के कप ज़मीन पर से and stuffing them into her sack और अपना जो थैला टाइप का होता है उसमें वो सारे प्लास्टिक की चीज़ें डाल रही होती है। Why is she calling me thought Velu and why is she wearing a banian तो और वो सोचता है कि ये जो लड़की है ये मुझे क्यों आवाज़ लगा रही है और इसने एक बनियान क्यों पहन रखा है? No need to stare stupidly what's your name फिर वो कहता है कि आ, मतलब वो बच्ची बोलती है जो गर्ल होती है कि तुम मुझे इतनी स्टूपिडली क्यों घूर रहे हो? स्टेयर का मतलब होता है घूरना स्टूपिड का मतलब होता है बेवकूफ़। तो फिर वो उससे उसका बाद वो नाम पूछती है Velu muttered Velu looking away फिर वेलू मटर करता है धीरे से बोलता है और इधर दूसरी तरफ़ को देखने लगता है। So Mister Velu said the girl looking at his bundle run away from home फिर वो वेलू की तरफ़ देखती है और बोलती है उसके बंडल को देखते हुए जो बंडल उसके पास था छोटा सा टाइप का था ना वेलू के पास, उसको देख के बोलती है कि क्या तुम घर से भागे हो? वेलू इसका कोई आंसर नहीं देता है। He didn't want to tell some strange girl what had he done फिर वो ये नहीं बताना चाहता है कि वो एक किसी अनजान लड़की को स्ट्रेंज का मतलब होता है अनजान, जिसे हम जानते नहीं हैं। किसी वो स्ट्रेंज सी लड़की को नहीं बताना चाहता है कि उसने क्या किया है। He had run away because he couldn't stand his father beating him for one more day. His father would snatch away all the money Velu and his sisters earned and spend it on drink. तो वो मतलब वो सोच रहा होता है कि वो भागा था क्योंकि वो अपने जो फादर थे, उसके जो पापा थे, उनकी मार एक भी और दिन नहीं सह सकता था और उसके जो फादर थे वो छीन लेते थे। स्नैच का मतलब होता है छीन लेना, जो भी पैसे वेलू और उसकी बहनें कमाते थे और सारे के सारे वो क्या करते थे, उसके फादर ड्रिंक में, शराब पीने में उड़ा देते थे। Don't think I don't know This place is full of children like you. So what are you going to do here? Become rich? फिर वो लड़की बोलती है कि ये मत सोचो कि मुझे नहीं पता है, ये जो जगह है चेन्नई, ये भरी पड़ी है तुम्हारे जैसे बच्चों से, और तुम क्या करना चाहते हो यहाँ पर, अमीर बनना चाहते हो? She sat down next to him. Velu shifted away slightly. और फिर वो बच्ची वेलू के साइड में बैठ जाती है, मगर वेलू दूसरी तरफ को शिफ्ट हो जाता है। He felt hunger pinching him and pressed his stomach with a grimace with grimace. तो जो वो होता है कि उसको जो काफ़ी ज़्यादा वेलू को भूख लग रही होती है और उसके मतलब स्टमक में ऐसा लग रहा होता है जैसे कि कोई प्रेस कर रहा हो, इतनी भयंकर उसको भूख लग रही होती है।
तो फिर वो बच्ची बोलती है hungry asked the girl you won't get food by sitting here gloomily making faces I can find some if you want. फिर वो जो गर्ल पूछती है कि क्या तुम्हें भूख लगी है, तुम हंग्री हो? फिर वो बोलती है कि तुम्हें खाना नहीं मिलेगा यहाँ पे इतना दुखी सा होके, ग्लूमी मतलब जो दुखी सा अजीब सा परेशान सा होता है, ग्लूमी फेसेस बना के, और अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारे लिए खाना ढूंढ सकती हूँ। She picked up her sack and stared to started to walk away. फिर वो क्या करती है, ये सब बोल के अपना जो सैक होता है, थैला होता है, उसको उठाती है और फिर आगे की तरफ बढ़ने लगती है। Velu stayed on bench. What should he do? Should he follow this girl? Where was she going to take him? फिर वेलू क्या होता है, वहीं पर बैठा रहता है बेंच पे और फिर वो सोच रहा होता है कि उसे क्या करना चाहिए, क्या उसे गर्ल को फॉलो करना चाहिए, ये गर्ल तो उसे पता नहीं कहाँ ले जाएगी। She was disappearing into the crowd, so he had to make up his mind quickly. All right, he decided. Anyway, I have no idea where to go. फिर जो लड़की है वो सीधी चली जा रही होती है और भीड़ में गायब सी होने लगती है। डिसअपियर का मतलब होता है गायब हो जाना, दिख नहीं दिखना। तो फिर वो फटाफट अपना माइंड मेकअप करता है, माइंड बनाता है और सीधा उसके लड़की के पीछे पीछे जाने लगता है, क्योंकि उसके पास कोई और आइडिया तो होता ही नहीं है कि उसे क्या करना है। He jumped up and ran after her. She wasn't even looking back to see where he was. वो मतलब लड़की जो होती है वो चले जा रही होती है, पीछे मुड़कर देख भी नहीं रही होती है कि वेलू कहाँ पर है। ग्रिम्स, हाँ ग्रिम्स का मतलब होता है twisted expression on the face due to pain, मतलब थोड़ा अजीब सा एक्सप्रेशन आ जाना, टेढ़े मेढ़े से एक्सप्रेशन, किसकी वजह से? परेशानी की वजह से। और ग्लूमी तो हमने देख लिया था कि सैड होता है। अब इसका स्टोरी का सेकेंड पार्ट है। He caught up with the girl as she was leaving the station, मतलब उसने लड़की के साथ साथ पहुँच गया था जैसे वो स्टेशन से बाहर निकल रही थी। When they got to the road, Velu found that the vehicles kept moving and never stopped for anyone. जैसे वो रोड पे पहुँचता है, वेलू वो देखता है कि जो ये व्हीकल्स चल रहे हैं वाहन, ये तो चलते ही जा रहे हैं और किसी के लिए रुकते ही नहीं हैं। Smoke and dust flew at him from all sides making his head spin. और जो धुआँ है, मिट्टी है, वो हर तरफ से उसके पास आ रही थी और उसका सर इस वजह से घूमने लगा था। They had to wait for a long time before they could find a gap to run through. Velu kept hesitating and the girl finally dragged him to the other side. और उनको काफ़ी, जो बच्चे थे दोनों, वेलू और वो जो गर्ल थी, उनको काफ़ी देर वेट करना पड़ा था कि वो जो कोई गैप बने व्हीकल्स थोड़ा सा उनको गैप दे वहाँ से मूव करने के लिए। वेजू वेलू जो है वो हेजिटेट, हेजिटेट का मतलब होता है शर्माना, शर्मा सा रहा था वो, हिचक रहा था, हिचक सही वर्ड है हेजिटेशन के लिए, हिचक रहा था। मगर फिर गर्ल ने क्या किया, उसका हाथ खींचा, उसको खींचा दूसरी तरफ और ले गई, सड़क पार करवा दी। What do you think are you doing grazing cows? If you stand around in the middle of the road like that you will be chutney. फिर वो लड़की बोलती है कि तुम क्या मतलब क्या सोच क्या रहे हो तुम कि तुम जो है गाय चरा रहे हो, अगर तुम इस तरीके से सड़क के बीच में खड़े रहोगे तो तुम्हारी चटनी बन जाएगी। चटनी बन जाएगी मतलब वही ना कि कोई तुम्हें मार के चला जाएगा इस टाइप से।
Velu's heart was still beating fast. He looked back at the central station and the traffic speeding by. Velu का जो हार्ट है वो काफ़ी ज़्यादा तेज़ बीट कर रहा था, उसके दिल की धड़कनें तेज़ हो गई थी। वो पीछे मुड़ के देखता है स्टेशन को और ट्रैफिक को जो बहुत ही तेज़ी से आगे निकल रहा होता है। How did they manage to come through that? They walked along the side of the road under some huge sign boards. फिर वो कहता है कि ये लोग किस तरीके से यहाँ सड़क को पार कर पाते हैं और वो सड़क पे चल रहे हैं, ये साइन बोर्ड जो है उनको देख के ये सब कैसे कर पाते हैं ये लोग, वेलू सोचता है। He looked up at the pictures, banyans, car tyres, pens, women holding box. The writing was in English so he didn't knew what it meant. फिर उसके बाद जब वेलू क्रॉस कर लेता है रोड, फिर ऊपर पिक्चर्स को देख रहा था, उसमें बनियान बने होते हैं, कार के टायर होते हैं, कुछ पेन होते हैं, औरतें होती हैं जो जिन्होंने कुछ बॉक्स में कुछ पकड़ा हुआ होता है। जो राइटिंग होती है वो सारी की सारी इंग्लिश में होती है, तो वेलू को कुछ समझ नहीं आता है, वो सिर्फ पिक्चर्स को ही देख रहा होता है। Girl turned onto a wide bridge and walked up. फिर गर्ल जो है वो मुड़ जाती है एक चौड़े से ब्रिज की तरफ, पुल की तरफ, और फिर आगे चलने लगती है। Velu stopped and peeped over the railing. Velu रुकता है और रेलिंग से आगे की तरफ झाँक के देखता है। पीप का मतलब होता है झाँक के देखना। Under him the road ran into the city. In the distance he could see huge buildings and towers and more roads. फिर जो ब्रिज होता है उसके नीचे रोड चल रही होती है जो सिटी में जा रही होती है, और कुछ डिस्टेंस पे उसको बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स, टावर्स और मोर और ज़्यादा सड़कें दिख सकती हैं। फिर see that building, see that big building with a wall around it. If you aren't not careful you will soon be counting bars there. The girl grinned and pointed at the huge building. फिर जो गर्ल होती है वो बोलती है कि ऐसे करके पॉइंट करके कि क्या तुम्हें वो बड़ी सी बिल्डिंग दिख रही है जिसके चारों तरफ दीवार है। फिर वो आगे बोलती है कि अगर तुम केयरफुल नहीं रहे, तुमने ध्यान नहीं रखा, तो जल्दी ही तुम वहाँ पे जो है, अ, बार्स गिनोगे। बार्स के जैसे कि कोई लोहे की डंडियाँ होती है ना, उनको बार्स बोलते हैं। तो इसमें क्या होता है मतलब कि जेल की सलाखों के तुम पीछे चले जाओगे, ऐसा इसका मतलब है। तो गर्ल जो करती, ग्रिन करना मतलब थोड़ा मुस्कुरा कर हंसना, दांत दिखा के मुस्कुरा के हंसना, वो हंसती है और फिर किसकी तरफ पॉइंट करते हुए, एक बड़ी सी बिल्डिंग की तरफ पॉइंट करते हुए जो कि एक जेल है। Velu squinted and read the Tamil, Tamil sign central jail. फिर वेलू क्या करता है, थोड़ा सा घबरा जाता है, अजीब उसको लगता है, अजीब फेस बनाता है वो, और फिर वहाँ पे रीड करता है जो कि तमिल में लिखा होता है कि वो एक सेंट्रल जेल है। Why I hadn't done anything wrong. फिर वो बोलता है मैं क्यों जाऊँगा यहाँ, मैंने तो कुछ गलत नहीं किया है। फिर जो बच्ची है वो बोलती है you don't have to do anything, just don't get caught, that's all. फिर कहती है तुमने कुछ गलत नहीं किया है मगर पकड़े मत जाना, बस इतना ही मैं कह रही हूँ। What does she mean? Velu wondered. Meanwhile, the girl was already heading down the bridge with the sack on her shoulder. फिर वेलू सोच रहा होता है कि क्या कह रही है, और इसी बीच में जो गर्ल होती है वो आगे की तरफ बढ़ रही होती है ब्रिज पे और अपने होल्डर पे, अपने शोल्डर पे अपना सैक रखे हुए।
What was in it? He had seen her putting plastic cups into it at the station. फिर वो पूछता है कि इसमें क्या है। उसने, क्योंकि वेलू ने देखा होता है कि वो बच्ची प्लास्टिक के कप्स उस बैग में रख रही होती है। What are you carrying in this bag, तुमने इस बैग में क्या रख रखा है। फिर वो पूछता है थिंग्स, बॉटल्स, पेपर। वो बताती है कुछ चीज़ें हैं, बॉटल है, पेपर है। फिर वेलू मतलब वंडर हो जाता है कि ये बच्ची जो है इन सब चीज़ों का क्या करेगी, मगर वो काफ़ी ज़्यादा शाई फील कर रहा होता है कोई भी क्वेश्चन पूछने के लिए। और अभी क्या होता है, सुबह मॉर्निंग ही हुई होती है, जो सन होता है वो काफ़ी ज़्यादा मतलब फिर भी ऊपर आ गया होता है और जो तार की रोड होती है उसमें से बहुत ज़्यादा गर्मी निकल रही होती है और वेलू जो है उसको काफ़ी पसीने आ रहे होते हैं और वो काफ़ी ज़्यादा हार्डली ट्राई करता है कि वो शेड में आ, किसी तरीके से बिल्डिंग की या पेड़ की शेड में ही, परछाई में ही, छाँव में वॉक कर पाए और वो गर्ल के पीछे पीछे जा रहा होता है। गर्ल जो है वो काफ़ी ज़्यादा तेज़ चल रही होती है। फिर वो पूछता है कि कितनी दूर पे हमें खाना मिलेगा। फिर almost an half hour of walking, फिर वो बोलती है लगभग आधे घंटे में, आधे घंटे चलने के बाद हमें खाना मिल जाएगा। फिर वो रुकते हैं एक फ्रंट ऑफ द, मतलब एक बहुत ही बड़ी सी बिल्डिंग के आगे, इस पे लिखा होता है श्री राज राजेश्वरी प्रसान्न कल्याणम मंडपम। रेडू इसको पढ़ता है कि वहाँ पर ये लिखा होता है कि sign, a sign with letters made of flowers said groom JV Vinayagan bride Rani. फिर वो पढ़ता है उस पर फ्लावर से लिखा होता है कि जो ग्रूम है, जो दूल्हा है, उसका नाम होता है जेवी विनयागन और जो दुल्हन होती है उसका नाम होता है रानी। फिर वेलू जो होता है वो घूर घूर के देखता है, बड़ी जो कार्स होती हैं पार्क की हुई होती हैं बाहर उनको। एक कार होती है जिसमें फ्लावर होते हैं, फूल होते हैं, गुलदस्ते लगे हुए होते हैं और रोज़ का टेप लगा होता है उसके ऊपर पूरी कार में। गर्ल इधर उधर देखती है और pulled one off quickly and stuck it in her hair. फिर इधर उधर देखती है गर्ल की कोई है तो नहीं, और फिर कार में से फटाफट एक गुलाब निकालती है और अपने बालों में लगा लेती है। फिर वो कहती है कम ऑन, आगे आओ, we are going to eat here, कि हम यहाँ पे खाना खाने वाले हैं। Asked Velu looking at the huge hall, sorry, are we going to eat here, asked Velu looking at the huge hall and the people inside. फिर वेलू उससे बच्ची से पूछता है कि हम क्या हम यहाँ पर खाना खाने वाले हैं, ये जो बड़ा सा हॉल हमें दिख रहा है। फिर गर्ल बोलती है hopes, said the girl shaking her thumb under his nose. फिर चिढ़ा के बोलती है उसको शायद। फिर she led him behind the hall, मतलब फिर उसको साथ में ले जाती है वेलू को पीछे की तरफ हॉल के। There was a big garbage bin overflowing with rubbish. वहाँ पे एक बहुत ही ज़्यादा बड़ा कूड़े का डब्बा होता है जो मतलब ओवरफ्लो हो रहा होता है रबिश से, ओवरफ्लो मतलब भरा पड़ा होता है कूड़े से।
रबिश का मतलब कूड़ा। Two goats were standing on the pile fighting for a banana leaf और दो बकरियाँ वहाँ पे होती हैं, उस पूरे जो वो होता है गार्बेज का पाइल होता है। पाइल का मतलब होता है ऊपर तक उठा हुआ, जैसे कि भरा हुआ गार्बेज जो होता है, उसके ऊपर वहाँ पे जो गोट होती है, वो होती है और एक केले के छिलके के लिए वो लड़ रही होती हैं। और cloud of flies buzzed around his legs और बहुत सारी मक्खियाँ होती हैं जो उन बच्चों के पैरों के पास होती हैं और उस बकरियों के पैरों के पास होते हैं। जो फिर क्या होता है आगे there was a rotten smell in the air और पूरी जो हवा होती है उसमें सड़ने की बदबू आ रही होती है। रॉटन का मतलब होता है सड़ा हुआ। Girl picked up a squash squashy banana and held it out to Velu. फिर जो गर्ल होती है वो एक बनाना जो थोड़ा टूटा सा हुआ होता है, स्क्वैश किया होता है, दबाया हुआ, उसको उठाती है और वेलू को देती है। वो कहती है कि ये तुम्हारा खाना है। वेलू कहता है कि मैं ये सारे मतलब तुम क्या ये सारे जो लेफ़्ट ओवर्स है, बचा हुआ खाना, इसको खाओगी? फिर एकदम से वो छी बोलता है, वो ऐसा बोलता है कि क्या तुम्हें लगता है कि मैं कोई डॉग हूँ? फिर वो I only take untouched food, मैं सिर्फ, वेलू बोलता है कि मैं सिर्फ ऐसा खाना खाता हूँ जिसको पहले किसी ने ना खाया हो। Here some more catch, she threw him a vada, Velu looked at it with distaste. फिर एकदम से क्या होती है, गर्ल उठाती है एक वड़ा और वेलू की तरफ फेंकती है और वेलू मतलब उसको वड़े को देखता है डिस्टेस्ट की, मतलब वो नहीं खाना चाहता, इस तरह से उसको वड़े की तरफ वो देखता है। फिर वो बच्ची बोलती है come on hero eat it, you think I like it, I told you I will find you something to eat. फिर वो एकदम से बच्ची बोलती है वेलू से कि इसको मतलब खा लो, क्या तुम्हें लगता है कि ये मुझे पसंद है, मैंने तुम्हें पहले से ही कहा था कि मैं तुम्हारे लिए कुछ ढूंढ दूंगी खाने के लिए। Don't think I have money to buy food for you. वो कहती है कि ये मत सोचो कि मेरे पास पैसे हैं तुम्हारे लिए खाने को ख़रीदने के लिए। You would better eat what you get until you have your own money. वो कहती है कि तुम्हें खा लेना चाहिए जो भी तुम्हें मिले जब तक तुम अपना पैसा खुद कमा ना सको। Velu hesitated but his stomach squeezed him again. He gulped down the banana and vada, his stomach felt better immediately. फिर वो हेजिटेट करता है, थोड़ा शर्माता है, हिचकता है। फिर मगर क्या होता है, उसका जो स्टमक होता है वो स्क्वीज़ कर रहा होता है, मतलब जैसे कि बहुत ज़्यादा हंग्री, भूखा फील कर रहा होता है वो। और फिर वो एकदम से गल्प कर जाता है बनाने को और वड़ा को। गल्प का मतलब होता है बिना चबाए हुए खा जाना, बनाना को और वड़ा दोनों को। और उसका जो स्टमक होता है, पेट होता है, वो एकदम से बेटर फील करने लगता है। He could have eaten at least 10 times more, but the girl could find only one more banana which she ate herself. Velu जो होता है वो इतना उसे खाना मिला होता है, उसे दस गुना ज़्यादा खाना खा सकता था, मगर जो गर्ल को एक ही एक और बनाना मिला होता है जिसको वो खुद खा लेती है। फिर it's too early, they have only eaten tiffin.
If you are still hungry you will have to wait for them to finish lunch. You can wait if you want, I have to work, I am going. फिर वो बोलती है कि अभी काफ़ी जल्दी हुई है, उन्होंने थोड़ा ही खाना खाया है, अगर वेलू तुम मतलब वेलू से बोलती है कि तुम और भूखे हो तो तुम वेट कर सकते हो जब तक ये लोग अपने लंच को फिनिश करें, और मैं नहीं कर पाऊँगी वेट क्योंकि मुझे काम करना है, मैं जा रही हूँ। उसने क्या किया, कुछ बॉटल्स उठाई वहाँ से हीप में से, अपने थैले में डाली और वो वहाँ से चली गई। वेलू को बहुत एकदम पैनिक कर गया, घबरा सा गया और उसको रियलाइज़ हुआ कि जो गर्ल है उसको छोड़ के जा रही है, मगर उसे तो कोई आइडिया नहीं है कि उसे क्या करना है, कहाँ जाना है। तो फिर वो सोचता है कि ये सही रहेगा कि मैं जो गर्ल है उसके ही साथ रहूँ। उस, उसको ऐसा लगता है वेलू को कि गर्ल को सारी चीज़ें पता हैं जो भी आसपास हैं, तो फिर वो गर्ल के पीछे पीछे भागने लगा। A he called, he did not even know the girl's name. A what is your name, he asked hurrying behind her. A ए करके एकदम से गर्ल को आवाज़ लगाता है क्योंकि उस वेलू को गर्ल का नाम नहीं पता होता और उसके पीछे पीछे जा रहा होता है। फिर गर्ल रुकती है, पीछे मुड़ती है और वो बोलती है कि ओ इतनी देर से तुम मेरा मुझे फॉलो कर रहे हो और तुम्हें मेरा नाम भी नहीं पता। फिर वो नाम बताती है जया। वेलू बोलता है कि मैं तुम्हें फॉलो नहीं कर रहा हूँ। फिर वो बोलती है what then, who got you food, अगर तुम मुझे फॉलो नहीं कर रहे हो तो फिर क्या, किसने तुम्हें खाना दिया। फिर वेलू बोलता है क्या मैं तुम्हारे साथ आ सकता हूँ, तुम कहाँ जा रही हो। फिर गर्ल बोलती है तुम आ सकते हो अगर तुम चाहो तो, ये बैग जो है फुल है, अब मुझे घर जाना पड़ेगा दूसरा बैग लाने के लिए। फिर अब थर्ड पार्ट है, जो जया और वेलू है वो वॉक कर रहे होते हैं रोड्स पे for for an for half an hour, मतलब लगभग आधे घंटे से वो रोड पे वॉक कर रहे होते हैं अनटिल वो मतलब एक जगह नहीं पहुंच पाते जो ब्रिज के पास होती है, across a dirty trickle of water, मतलब जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा उसके नीचे ब्रिज के नीचे और आसपास बहुत ज़्यादा गंदा सा पानी होता है। फिर we are in Triplicane now, see that's a Buckingham Canal said Jaya. फिर वो बताती है कि कोई ट्रिप्लिकेन जगह है वहाँ पर वो आ गए हैं और फिर उसे दिखाती है ये जो कैनाल जो पानी था जो काफ़ी गंदा सा दिख रहा था वो बकिंघम कैनाल थी, जया उसको बताती है। फिर वेलू घूर घूर के देखता है, स्टेयर करता है कि क्या ये एक कैनाल है। फिर near some puddles of water was a row of the strangest hut he had ever seen. फिर जो कैनाल है एकदम से कहता है कि क्या ये कैनाल है। फिर उसकी नज़र पड़ती है अजीब सी जो स्ट्रेंज अजीब नई सी जो हट्स होती हैं, झोपड़ियाँ होती हैं, उन हट्स को उसने पहले कभी नहीं देखा होता है। और वो हट्स जो होती हैं वो बनी होती हैं बहुत सारी तरह की चीज़ों से, जैसे कि मेटल की शीट, टायर और ब्रिक्स, ईंटें, लकड़ी, प्लास्टिक, इन सब चीज़ों से वो हट्स जो हैं वो बनी होती हैं। They stood crudely and looked as if they would fall any movement. और वो जो हट्स होती हैं वो इतनी टेढ़ी मेढ़ी सी होती हैं, ऐसा लगता है कि वो कभी भी किसी भी मोमेंट पे गिर सकती हैं। फिर वो पूछता है कि क्या तुम यहाँ रहती हो, दीज हाउस आर स्ट्रेंज, मतलब इस टाइप से पूछता है कि क्या तुम यहाँ रहती हो, ये घर जो है ये बहुत ज़्यादा अजीब है, वेलू बोलता है। फिर वो बताता है कि विलेज में in our village the house are made of mud and palm leaves. हमारे जो गाँव है वहाँ पे तो जो घर बने होते हैं वो मिट्टी के और पाम लीव्स के बने होते हैं। Jaya went around to one of the huts and dumped her sack outside, then she picked up an empty one. और फिर जया इधर मतलब जाती है एक हट में उन्हीं में से एक, और अपना जो सैक होता है जो वो पूरा भर के लाई होती है उसको गिरा देती है और दूसरा सैक उठाती है जो खाली होता है। फिर वो कहती है चलो चलते हैं। फिर वो वेनू की तरफ मुड़ती है और उसको मतलब एक लुक देती है, शोव करती है उसकी तरफ। At least help me now. फिर वो कहती है कि अब कम से कम मुझे हेल्प करो। Here wear these and come with me. और फिर उसको सैक दे देती है एक और कहती है इसको पहनो और मेरे साथ चलो। She threw him a pair of old shoes without laces and pushed a sack and a stick into his hands. और फिर वो मतलब एक उसके जूते भी पहनने के लिए देती है जो काफ़ी पुराने होते हैं और जिनमें लेसेस भी नहीं होते हैं, और एक सैक दे देती है, एक थैला दे देती है जो उसके हाथ में वो पकड़ा देती है। वेलू कंफ्यूज हो जाता है। What work did she want him to do with these things. तो फिर वो सोचता है कि इन चीज़ों से वो क्या चाहती है कि वेलू मतलब क्या काम करे। The only work he had ever done was on landlord's farm, weeding and taking out taking cows out to graze. फिर वेलू क्या सोचता है कि उसने एक ही काम किया होता है अभी तक, वो होता है जो उनका लैंडलॉर्ड होता है, ज़मींदार होता है उसके फार्म में, और जो गाय होती है उनको चराना। Are there any farms in the city he asked Jaya. फिर वो बोलता है कि क्या यहाँ पे कोई खेत है सिटी में, जया से इस टाइप से वो पूछता है। फिर जया क्या हो हंसने लगती है और थम करती है हर स्टिक ग्राउंड पे, मतलब उसके हाथ में जो स्टिक होती है उसको एकदम से ग्राउंड पे मारती है। फिर वो बोलती है फार्म्स, यहाँ पे कोई फार्मर्स नहीं है, हम रैग पिकर्स हैं। रैग पिकर्स होते हैं जो गंदगी को उठाते हैं। Rag pickers, see my sack full of things I collected. फिर वो एकदम से रैग पिकर्स बोलता है वेलू, और फिर जया बोलती है कि ये देखो मेरा जो सामान है जो मैंने पूरा का पूरा कलेक्ट किया है। Collect from where asked Velu. फिर बोलता है कि कहाँ से कलेक्ट किया है। फिर वो बोलती है रबिश बिन से। और कहाँ से, रबिश मतलब कचरा, कचरे के डब्बों में से, बिन मतलब होता है डब्बे। फिर वो बोलता है कि तुम रबिश कलेक्ट करती हो। Velu had never heard of such a thing. Velu ने कभी भी इस टाइप की कोई भी चीज़ नहीं सुनी होती है। फिर वो बोलती है ए ब्लॉक हेड, ब्लॉक हेड का मतलब होता है बेवकूफ़। It's not any rubbish, only paper, plastic, glass, such things we sell it to Jam Bazaar Jaggu. वो बोलता है, बोलती है कि ये कोई रबिश नहीं है, कोई फालतू की चीज़ नहीं है, ये पेपर है, प्लास्टिक है, ग्लास है जो हम बेच देते हैं जाम बाज़ार के जग्गू को। वेलू जो होता है पजल्ड हो जाता है, मतलब कंफ्यूज, परेशान सा हो जाता है। उसने He had heard of people throwing away rubbish, but why would anyone want to buy rubbish. फिर वो सोचता है कि उसने हमेशा सुना था कि लोगों को चीज़ें फेंकते हुए कोई इस रबिश को, इन फालतू की चीज़ों को क्यों खरीदेगा, और ये जाम बाजार जग्गू कौन है और इसको क्यों खरीद रहा है इस रबिश को वो। You think he buys it for show, he sells it to factory, come on, I don't have time to waste like you. फिर जया जो होती है वो बोलती है तुम्हें क्या लगता है कि वो ये सारी चीज़ें देख, देखने के लिए, लोगों को दिखाने के लिए ख़रीद रहा है, वो इन सब चीज़ों को फैक्ट्री में जा कर के बेच देता है। फिर वो बोलती है कम ऑन, आगे आओ, चलते हैं हम अब काम करने के लिए, मेरे पास टाइम नहीं है वेस्ट करने के लिए, बर्बाद करने के लिए, जैसे कि तुम्हारे पास है। Velu did not move. He hadn't run away and come to his new place, to this new place to dig through garbage bins. और फिर मतलब वेलू वहाँ खड़ा का खड़ा ही रह जाता है, मूव नहीं करता है, और वो सोचता है कि वो नई जगह पर नहीं आ, आया है जो कचरे के डब्बे हैं उसमें से फालतू की चीज़ें इकट्ठे करने के लिए। Jaya poked at him with her stick. Look here, she shouted, if someone gets there before us we don't get anything. फिर जया अपने डंडे से उसको एकदम से मारती है, हल्का सा पॉइंट करती है उसकी तरफ स्टिक से, और बोलती है कि जल्दी चलो, अगर हमसे पहले कोई और वहाँ पहुँच गया तो हमें कुछ भी नहीं मिलेगा। Don't just stand here posing big hero, I am trying to help you, who filled your stomach today. फिर वो बोलती है कि मतलब टाइम मत वेस्ट करो और इस हीरो की तरह पोज मत करो, और मैं तुम्हारी हेल्प करने की कोशिश कर रही हूँ, बताओ किसने आज तुम्हें खाना खिलाया था। Velu scratched his head and sighed. I will do it for now, he thought, until I find a better job. फिर वो अपने मतलब माइंड को एकदम से स्क्रैच करता है और फिर वो सोचता है कि मैं अभी के लिए काम कर लूँगा जब तक मैं मुझे एक बेटर जॉब, एक सही सा कोई काम ना मिल पाए। तो यहाँ पे हो गया हमारा चैप्टर कंप्लीट। आप।